नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK job alert में। इस चैनल पे आपको रोजाना गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट अपडेट्स दी जाती है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं आज के ताज़ा अपडेट। दोस्तों हरियाणा के अंदर assistant professor के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है जी। तो दोस्तों इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको हरियाणा में निकली हुई assistant professor की वैकेंसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। कितनी वैकेंसी आई हुई है, क्या आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी, किस तरह से आपका इसमें सिलेक्शन होगा, ठीक है जी। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि मैं लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों बिना समय वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ है, चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार, ठीक है जी। एडवर्टाइजमेंट नंबर आपकी रहेगी थ्री ओब्लिक दो हज़ार बाईस। और इसमें हम बात करें तो आपकी कौन कौन सी वैकेंसी आई है, इसमें आपकी टीचिंग पोस्ट आई हुई है वेरियस डिपार्टमेंट्स में। फॉर्म की बात करें तो फॉर्म आपके ऑनलाइन अप्लाई होंगे और फॉर्म आपके सात जुलाई से अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट रहेगी आपकी छः अगस्त 2022। तो अब बात करें कौन कौन सी वैकेंसी है, कौन कौन से डिपार्टमेंट में, क्या आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है, किस तरह से आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे और क्या आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपका डिटेल नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया गया। इसके रिगार्डिंग में मैंने आपको पहले भी वीडियो प्रोवाइड करवाई थी जब तक इनका एक शॉर्ट फॉर्म में नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था। अब आपके फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं और कंप्लीट सिलेक्शन का क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, सैलरी और सारी डिटेल्स में इस बार दी गई है, ठीक है जी। तो इसको हम डिटेल से चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप यह देख सकते हो यहाँ पे दे रखा है नेम ऑफ the post, ठीक है जी, पेज कल यहाँ पे दे रखा है। तो सबसे पहले आपकी वैकेंसी आई है एसोसिएट प्रोफेसर की, ठीक है जी। इसमें आपकी टोटल आठ पोस्ट रहेगी। तो ये कौन कौन से डिपार्टमेंट में है, ठीक है जी। आप देख सकते हो टोटल आठ पोस्ट के बारे में दिखा रखा है। और यहाँ आपकी सैलरी की बात करें तो सैलरी आपकी एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ से दो लाख सत्रह हज़ार सौ रुपये इन आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी, ठीक है जी। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट आपकी आई हुई है assistant professor की, जिसमें आपकी टोटल ट्वेंटी एट यानी कि अट्ठाईस टोटल पोस्ट है। सैलरी की बात करें तो ये आपकी सत्तावन हज़ार सात सौ से एक लाख बयासी हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ सैलरी मिलेगी। जिसमें हम बात कर लेते हैं इसमें assistant professor कौन से डिपार्टमेंट में और कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी है। तो सबसे पहले देख सकते हो ए दे रखा है assistant professor आग्नोमिक में बी सी बी की वन पोस्ट है। सेकंड देख सकते हो सोयल की है, वन जनरल कैटेगरी की वैकेंसी आई है। थर्ड आपकी हॉर्टिकल्चर की वन वैकेंसी है B C A E S M की, ठीक है जी।
फोर्थ आपकी वेजिटेबल साइंस की वन है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की है। उसके बाद नेक्स्ट आपकी फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, assistant professor one S C category की वैकेंसी है। नेक्स्ट आपकी एंटोमोलॉजी की वन जनरल कैटेगरी की है। नेक्स्ट आपकी जेनेटिक एंड प्लांट ब्रीडिंग की जनरल कैटेगरी की वन पोस्ट आई है। सीड साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जनरल की वन पोस्ट है। एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स की आपकी वन पोस्ट है एससी कैटेगरी की। एक्सटेंशन एजुकेशन की वन पोस्ट है जनरल कैटेगरी की। assistant professor मैथ्स में आपकी वन पोस्ट है जनरल कैटेगरी की। सोशलॉजी की वन पोस्ट है जनरल कैटेगरी में। प्लांट पैथोलॉजी में वन बी सी ए की पोस्ट है। नेक्स्ट हम बात करें जूलॉजी की वन पोस्ट है जनरल कैटेगरी की। Botany assistant professor SC category one post है। फॉरेस्ट्री की वन पोस्ट है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। एनिमल साइंस के लिए जनरल कैटेगरी की वन पोस्ट है। नेक्स्ट आपकी स्टैटिक्स वन पोस्ट है जनरल कैटेगरी की। Assistant professor computer SC category की वन पोस्ट है। नेक्स्ट आपकी physical education general category one post है। इंग्लिश में बीसीए की वन पोस्ट है। नेक्स्ट है फिजिक्स के लिए बीसीबी की वन पोस्ट है। केमिस्ट्री के लिए वन पोस्ट है एससी कैटेगरी के लिए। नेक्स्ट हम बात करें केमिस्ट्री की वन पोस्ट है एससी कैटेगरी के लिए। बायो केमिस्ट्री की वन पोस्ट है जनरल कैटेगरी के लिए। एग्रीकल्चर मेट्रोलॉजी के लिए वन पोस्ट है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। नीमोनोटोलॉजी के लिए वन पोस्ट है जनरल कैटेगरी के लिए और एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए वन पोस्ट है बीसीए के लिए। नेक्स्ट आपकी माइक्रोबायोलॉजी की वन पोस्ट है जनरल कैटेगरी के, ठीक है जी। तो मैंने आपको assistant professor की टोटल ट्वेंटी एट पोस्ट के बारे में बता दिया और साथ में कैटेगरी वाइज कितनी कितनी वैकेंसी है, ठीक है जी। नेक्स्ट आपकी थर्ड में दे है डिस्ट्रिक्ट एक्सटेंशन स्पेशलिस्ट, जिसमें आपके टोटल चार पोस्ट है। फर्स्ट आपकी एनिमल साइंस की जनरल कैटेगरी वन पोस्ट है, फॉरेस्ट्री के लिए वन पोस्ट है एससी कैटेगरी की, हॉर्टिकल्चर के लिए वन पोस्ट है जनरल ईएसएम की, और नेक्स्ट आपके प्लांट पैथोलॉजी वन है जनरल ईएसएम कैटेगरी की, ठीक है जी। तो ये भी आपका सैलरी का स्ट्रक्चर सेम देखा है, सत्तावन हज़ार सात सौ से एक लाख बयासी हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ सैलरी रहेगी, ठीक है जी। अब इसमें कुछ रिमार्क दे रखा है तो उसको हम डिटेल से चेक कर लेते हैं। इसमें एक आ गया कि फर्स्ट में यदि कोई ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का कैंडिडेट यदि एजुकेशन क्वालिफिकेशन फुलफिल नहीं कर पाता या नॉन एबिलिटी होगा तो वो आपका जनरल कैटेगरी में मर्ज कर दिया जाएगी वो वैकेंसी, ठीक है जी। नेक्स्ट में बताया कि यदि कोई ई एस एम कैटेगरी का कैंडिडेट अगर फुलफिल नहीं मिल पाता प्रॉपर एजुकेशन क्वालिफिकेशन या क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करेगा तो उसकी जो उसी कैटेगरी के जो में मर्ज कर दिया जाएगा, ठीक है जी। यानी कि वो नॉन एसी में जिस कैटेगरी से होगा उसमें वो पोस्ट मर्ज कर दी जाएगी। थर्ड पॉइंट में दे रखा है जब आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो फॉर्म को अप्लाई करने के बाद में उसकी हार्ड कॉपी यानी कि उसका प्रिंट आउट और आपका जो डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे आप फॉर्म को फिल करते समय वो सभी ड्यूली सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट आपको कहाँ पे सेंड करना है, Office of the registrar recruitment cell C C S H U Hisar one two five double zero four, ठीक है जी। यानी कि जब आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे, उसका प्रिंट आउट निकाल करके अपने जो डॉक्यूमेंट साथ में लगाएं उसका उसको सेल्फ अटेस्टेड करके एनवलप में उसको डाल करके बाय हैंड या ऑफिस में आप जमा करवा सकते हैं। तो उसको आप बाय हैंड स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड डाक के द्वारा सबमिट कराएंगे, ठीक है जी। और एनवलप पे लिखेंगे कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं और ऑफिस एड्रेस रहेगा office of registrar recruitment cell Chaudhary Charan Singh Haryana agriculture university Hisar. और उसके बाद में यहाँ पे डिटेल कुछ दे रखी है, तो आप इसको फॉर्म को अप्लाई करने से पहले अच्छे से रीड कर लीजिएगा। अब बात करते हैं आपकी एप्लीकेशन फ़ीस की, तो इंक्लूडिंग जीएसटी आपकी जनरल कैटेगरी के लिए बारह सौ रुपये फ़ीस है। वहीं तीन सौ रुपये आपकी S C, B C A, B C B, E W S और ऑफ हरियाणा डोमोसाइल है जिन कैंडिडेट के उनकी तीन सौ रुपये फ़ीस रहेगी, ठीक है जी। फ़ीस आप ऑनलाइन पेमेंट करवा सकते हो net banking, credit card, debit card के थ्रू। और वहीं पे यदि कोई फीमेल कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई करता है तो उनके फिफ्टी परसेंट कंसेशन है, ठीक है जी। तो जो जनरल कैटेगरी से फीमेल रहेगी उनकी छः सौ रुपये फ़ीस रहेगी और जो female candidate S C, B C A, B C B, E W S category से उनकी एक सौ पचास रुपये फ़ीस रहेगी, ठीक है जी। यानी कि जो मेल कैंडिडेट की जो फुल फीस है उसमें आपकी फीमेल कैंडिडेट की फिफ्टी परसेंट फ़ीस लगेगी, ठीक है जी। यहाँ पे डिटेल दे रखी है। अब बात करते हैं इसमें आपकी क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है, तो एडवर्टाइजमेंट नंबर आपकी रहेगी तीन ओब्लिक दो हज़ार बाईस, ठीक है जी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कहा गया है कि इन सभी पोस्टों के रिगार्डिंग कैंडिडेट की हिंदी या संस्कृत मैट्रिक दसवीं तक उनके पास आउट होने चाहिए, एक सब्जेक्ट हिंदी या संस्कृत से पास आउट होना चाहिए। और जो कैटेगरी जो डिटेल दे रखी है, ठीक है जो उसमें सभी एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपकी इंटरव्यू तक आपकी पीएचडी डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए, थीसिस और last date of receipt application form, ठीक है जी। तो इसे आप बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। यदि आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं तो ये आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा। अब यहाँ पे डिटेल वाइज ये आपके एसोसिएट प्रोफेसर की दे रखी है एजुकेशन क्वालिफिकेशन और जो एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है जी। तो जब आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आप सारी डिटेल से चेक कर सकते हैं। ये ऊपर वाले सभी आपकी एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी है। नेक्स्ट आप assistant professor की यहाँ पे आपको डिटेल सारी दे रखी है, ठीक है जी। और इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, सभी एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपकी और इसी के साथ में जो आपने जिस रिलेवेंट सब्जेक्ट से पीएचडी कर रखी है या फिर जो आपने मास्टर डिग्री कर रखी है उसमें आपके फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ में पास आउट होने चाहिए। और आपने नेट, सी एल ई टी और सेट या फिर यू जी सी नेट के थ्रू आपका पास आउट होना चाहिए, ठीक है जी। और जो आपकी पीएचडी डिग्री है और ये आपके रेगुलर मोड पे होनी चाहिए, ठीक है, जिसमें आपके साथ evaluation of the PhD thesis of two external examiner, तो जो आपकी यह डिटेल मांगी गई है एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, यदि आपके फुलफिल करती है रिलेवेंट सब्जेक्ट से पीएचडी और आपके 55% मार्क के साथ में मास्टर डिग्री कंप्लीट है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी। आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है। टोटल यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल ट्वेंटी एट अट्ठाईस पेज की पीडीएफ फाइल आई हुई है। तो हम बिल्कुल लास्ट में चलते हैं, ये आपके सभी उसके रिगार्डिंग डिटेल मांग रखी है। इसमें कुछ आपको स्पेशल इंस्ट्रक्शंस दे रखी है, ठीक है जी। तो इस बात को ध्यान रखते हुए आपको फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करना है। और जो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, सर्टिफिकेट है, डिग्री डिप्लोमा है, वो आपको स्कैन करके अच्छे से उसका पीडीएफ फॉर्म में बना करके साथ में अटैच करनी है फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करते समय, ठीक है दोस्तों। देख सकते हो टोटल अट्ठाईस पेज की पीडीएफ फाइल आई हुई थी और फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, जहां से आप वीडियो इसको एप्लीकेशन फॉर्म को आराम से ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है जी। तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहले बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मैं लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।